इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं इन्फोसिस स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि वी, ए, पिछले वन वीक से ये स्टॉक कंसोलिडेट होते हुए दिख रहा है और 1780 का रेजिस्टेंस जो है उसको क्रॉस करते हुए ये स्टॉक नहीं दिख रही है। बहुत सारे आप में से बायर होंगे जिन्होंने ऊपरी प्राइस पे बाइंग कर रखा होगा। तो आइए जानते हैं कि इस स्टॉक का क्या टारगेट और स्टॉप लॉस शॉर्ट टर्म में होना चाहिए। इस स्टॉक से डिस्कस करने से पहले आपको पता ही होगा ग्लोबली IT stock में भी थोड़ा बहुत गिरावट दिखा है। वहीं बात करें अगर मेटा मेल्ट डाउन जो कि आपने रिसेंट टाइम में ही दिखा है, जिसको कि आप फेसबुक नाम से भी जानते हैं, लगभग 25 परसेंट की गिरावट दिखी है, जिसके बाद मार्क जुकरबर्ग का वैल्यूएशन अनिल अंबानी और मुकेश अंबानी से भी नीचे आ गया है। फिर इन्फोसिस को लेकर के दो ब्रेकिंग न्यूज है। पहला न्यूज ये है कि यूनियन बैंक अपना बैंकिंग फैसिलिटी व्हाट्सएप के थ्रू दे रही है, जिसको ऑपरेट इन्फोसिस ही करने वाली है, और ये 4 फरवरी का न्यूज है इन्फोसिस फिनेकल के द्वारा। और साथ में ही 23 लाख शेयर इंसेंटिव के रूप में इन्फोसिस दे रही है दो बैच को, 2015 और 19 के बैच को, जिससे कि इन्फोसिस के शेयर में ज़्यादा लिक्विडिटी आएगी। तो थोड़ा शॉर्ट टर्म में आपको कॉशन रहने की जरूरत है। अगर ये स्टॉक 1755-60 के ऊपर अगर ओपनिंग होता है और सस्टेन होता है तो कल के ट्रेडिंग सेशन में ये स्टॉक 1780 के ऊपर अगर जाता है तो 1790-95 के आसपास का टारगेट हो सकता है। लेकिन पर्सनली मेरा रिकमेंडेशन होगा कि थोड़ा कॉशन रहने की जरूरत है, थोड़ा इस स्टॉक से दूरी बनाएं। शॉर्ट टर्म में बहुत ज़्यादा इस स्टॉक को लेकर के बुलिश व्यू नहीं है, थोड़ा बहुत और सात दस दिन तक ये स्टॉक आपको कंसोलिडेशन फेज में दिख सकता है, इसलिए थोड़ा।